और दोस्तों क्या हाल चाल है आज की इस वीडियो में आपको बाताऊंगा हाउ टो सॉल भोल्टी सिग्नल नौट सोइंग प्रोब्लेम निट्रोक सिग्नल फूल होने के बावजूद वोईसवार LTE का लोगो दिखाए नहीं दे रहे अगर भोल्टी नहीं आ रहा है तो भोईस कॉल करने में दिखाए दोगा तो इस प्रोब्लेम को ठीक कैसे करें वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको बाता दूँ जिस सिम कार्ट को इसमें इंसर्ट करेंगे वो 4G होना चाहिए इस फोन में पहले भोल्टी सिंग्ल आते थे लेकिन कुछ दिन हुआ है वो भोल्टी सिंग्ल दिखाए नहीं दे रहा है तो दोस्तो आप फोन सेटिंग्स ओपें करिए सेटिंग्स ओपें करने के बाद सीम कार्ट एड मोबाल ने डॉक पर टैप कारना है यहां उस SIM card को select कीजिए जिस पर भोल्टी इस हो नहीं हो रहा हो SIM card settings में कुछ इस तरह के interface देखने को मिलेगा यहां पर network type, prefer 5G या prefer LTE सेट रखिए अगर भोल्टी settings off किया हुआ है तो उसे turn on कर दीजिए Next, Wi-Fi calling off रखिए इसके बाद side में दी गई power button दावा के airplane mode को on off कारना होगा airplane mode on off कारने से SIM card का network signal reset हो जाता है फिर गुछ तरह बाद भोल्टी network अपने अप activate हो जाएगा दोस्तों अब मैं आपको भोल्टी problem solve कारने का second process बात होँगा अगर SIM card insert कारने के समाए आपके दूरा गलास settings हो गया है या network eyes में कुछ अस्ते ही through decay कारन भोल्टी signal नहीं आ रहा है तो आप एक बाद phone का पूरा network system reset कर सकते है phone settings open करके connection and sharing पे tap कारना है इस call करके निच की और जाएए इसके बाद reset wifi, mobile network and bluetooth पे tap कारना है network reset करने से प्रहले मैं आपको बाता दूँ, safe किया हुआ wifi network, bluetooth settings और mobile network भी reset हो जाएगा लेकिन आपके phone में जो बाकी data है ओँ safe रहेगा जिस SIM card में प्रोब्लम आ रहा है उसे select करके reset settings पे tap कारना है इसके बाद phone का पूरा network system reset हो जाएगा फिर कुछ देर में voltage signal दिखाई देगा तब इस phone को internet और voice call के लिए use कर सकते है दोस्तों अब मैं आपको voltage signal ना आने का कुछ reason बाते है था हूँ अब मानके चलिए पहले हमारे mobile में voltage signal तो आते थे लेकिन आचनाक आज voltage नहीं आ रहा है इस situation में हो सकते हैं अपके area का network में कुछ problem चल रहा हो या पिर अभी जो network signal दिखाई दे रहा है वो 2G का signal है जिसके वैसे voltage icon show ना ही हो रहा हो voltage icon 4G या 5G network में show होता है या हो सकते हैं कि अपके phone में network IC खाराव हो चुका है अगर नेटोगास में कुछ issue हुआ है तो इस वीडियो में बात है कि कोई भी tricks आपके लिए काम नहीं करेगा इसको ठीक करने के लिए near service center या repair shop पे लेके जाना पड़ेगा इसके रवा आप उस operator के customer care पर complaint भी कर सकते हैं कि हमारे sim card में पहले भोल्टी आते थे लेकिन आप नहीं आ रहा है अगर sim card में कुछ problem है तो customer care आपका problem solve कर देगा तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ए वीडियो आपके लिए बहुत धरफूल था तो हमारे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया